आजकल एक काम बड़ा फलफूल रहा है वैसे तो डोक्टरों को लोग भगवान समझते हैं प्रमात्मा का दर्जा देते हैं और देना भी चाहिए वो हर संभव परियास करते हैं लोगों की जान बचाने का लोगों को जीवन दान देने का रोगों से बचाने का पीडितों को किसी भी परकार से वो फ्रमात्मा से कम नहीं होते हैं लेकिन इस फिल्ड के अंदर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिस परकार से किर्शन के साथ पॉंडर काया था उसी परकार से ये लोग अच्छे डोक्टरों के साथ बुरे लोग भी होते हैं जो मानव के जीवन को बरबा परनों के शरीर से उनके अंगों को निकाल करके बिजनिस करते हैं, लोगों के जीवन के साथ खेलते हैं, लोगों के परिवारों के साथ खेलते हैं, ये हत्याएं इनके लिए कोई बड़ी चीज नहीं होती, किटनिया निकाल लिए, लिवर निकाल लिया किसी और के चल रहा है इतने बड़े सतर के उपर काम चल रहा है इतने बड़े बड़े लोग इसमें सामिल है अमेरिका तक के लोग उसमें सामिल है तो कुछ लोग अपने जीवन को बरबाद कर लेते हैं रिक्षया वाले हैं गरीब लोग हैं जुग्गी वाले हैं जिनके पास पैसे की कमी हैं भूग से तडप रहे हैं अपने बच्चों की कामियाभी के लिए इस परकार के जो लोग हैं वो जाते हैं उस्पिटल में और इस ऐस लोगों का लाब वो डोक्टर उठाते हैं लेकिन ऐसे डोक्टरों का किस परकार से बलाव सकता है आप देखना कोई कोई डोक्टर एक सौल के अंदर इतना उचा उठ जाता है और बों रुपए की संपत्ति खड़ी कर देता है दो साल के अंदर बहुत होस्पिटल खड़े कर देता कहां से आई होई आपके आस पास भी डोक्टर हैं MBBSB हैं MDB हैं MSB हैं सब परकार के डोक्टर वो क्यों नहीं उठ पाई क्या कारण है उन्होंने ऐसा क्या लग कर दिया बहुत से कई होस्पिटलों के बारे में मैंने देखा है कि आदमी मर गया पीछे से लास को नि मिल जाएंगे लेकिन शानती नहीं मिलेंगी बहुत परकार से यह काम होता है अडियां तक बेची जाती है कि अडियों का ट्रास्प्लांट कर दिया किसी के गुटना लगा दिया किसी की और बून चेंज कर दी आजकल तो एंड से ट्रांस्प्लांट होने लगे आथ को ट्र आखों को ट्रास्प्लांट कर दो जो जो भी शरीर के निकाले जा सकते हैं उनको यह आपको जो सस्ता सा सरीर मैसूस होता है ना कि बहुत सस्ता जीवन है मुझे परमात्मा ने कुछ नहीं दिया मेरे पास कुछ नहीं है जब आप इस शरीर की कीमत लगाओगे ना यह चलेगा एक एक अंग करोडों का है हम इससे कैसे बचें सब्से पहले तो आप अपने परिवार का ध्रान रखो हम किश लोक्टर के पास जा रहे हैं उसकी समाज में आहमियत क्या है और पास किया है और आप देखों की एक भॉत दूक्टर से सलालो दूसरे से सलालो करवाना है नहीं करवाना करवाना है तो फिर उसके बाद अल्टरा साउंड कराओ कहीं आपका कोई चोरी तो नहीं कर लिया आपको कैसे पता चलेगा आप ध्यान रखो हर चीज का आपका कोई पेसेंट है उसकी डेड़ बोडी है आप उसका ध्यान को डोक्टरी कराओ कोई अंग चोरी तो नहीं कर लिया किसी ने हमारे किसी पिरियजन के अंग को निकाल करके बेज तो नहीं दिया लाब तो नहीं उठाया अंग दान करना एक अलग बात होती है कि हम अपनी इच्छा से आखे दान कर दें किड़नी दान कर दें लिवर दान कर दें हार्ट दान होती है लेकिन अगर कोई डोक्टर उसको चोरी करके और उसका धंदा बना दे बिजनिस बना दे तो इस परकार के लोगों को से आपको सिकार नहीं बनना है बच के रहना है समझ के रहना है संबल करके रहना है और अपना अपने परिवार का आसपास के लोगों का आपको बहु